ही वाई टी बेंस्की हाल चाल वेलकम बैक टू दे चनल दोस्तों दो दिन पहले क्या हुआ मेरा MI का ये MI4 मुवाइल जो है वो मेरे हैंड से फिसल करके वाटर बकेट के अंदर जाकर के गिर गया और उसके बाद क्या होना था इशूस तो आने आने थे इसका क्या हुआ जो इसका power button है वो work करना जो है वो बंद कर चुका है अब अगर ये discharge हो जाता है मैं इसको on करनी कोशिश करता हूँ तो ये on नहीं होता है किसी तरह से मैं इसको आज जब morning में try कर रहा था डिसार्ज होने के बाद इस mile को मैंने power button को प्रेस किया और volume down की को जैसे ही प्रेस किया ये fast boot mode पर चला गया और उसके बाद ना तो ये on हो रहा है ना ही ये off हो रहा है बिल्कुल इस्टक हो गया जाकर के उसके बाद मैंने google पर research करी, youtube पर research करी और लगबग 4-5 घंटे research करने के बाद मैंने इस mobile को जो है इस fast boot mode से बाहर निकाला और बाहर निकलने के बाद जो है अब ये mobile जो है वो on हो चुका है हलांकि power button भी इसका सही से काम नहीं कर रहा है लेकिने फिर भी start हो अगर ये same problem आपके साथ आ रही है तो YT भारत चैनल पर मैंने इसको केवल आप 5 minute में कैसे resolve कर सकते हैं इस पर आज एक video बनाने जा रहा हूँ इसके लिए सिर्फ आपको एक ADB नाम की application लैपटॉप में या desktop में डाउनलोड करने पड़ेगी और डाउनलोड करने के पाद आप बहुत ही असानी से command prompt का यूज़ करके इसको पास्ट हूद मोर से अपने mobile को निकाल सकते हैं आईए चलते हैं अपने laptop की screen में तो दोस्तों सबसे पहले हैं क्या करना होगा अपने mobile को अपने laptop या desktop से इस cable USB cable से connect करना होगा उसके बार connect करने के बार मैं आपको एक link दे रहा हूँ ये जो link है इसको मैं वीडियो के description में भी देने जा रहा हूँ और आपको यहाँ पर वीडियो पर भी दिखाई देगा ये link को copy करके आप अपने browser से open कर लीजे ये इस तरह से open होगा और open करने के बार आपको ADV की इस application को download करना है कैसे करेंगे बस start now पे click कर दीजे start now पे जैसे ही आप click करेंगे यहाँ पर इस तरह से आप यह देखेंगे ये download होना start हो गया है download start होने के बार बस आप यहाँ पर आ जाईए show folder में जाने के बार आप इसे extract कर लेजे extract आप जैसे ही से करेंगे मैं करके दिखा दे यहाँ को यह मैंने extract all पर click किया यह हम इसे extract कर रहे हैं extract करने के बाद इस तरह से एक folder आपका start होगा और folder के start होने के बाद आप इस application को launch कर दीजे और application के launch होने के बाद यह आप से yes इस तरह से next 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 मांग रहा है और next करने के बाद यहाँ पर आपका एक command prompt जो है वो screen इस तरह से appear हो जाएगी यह command prompt की screen है यह इस तरह से appear हो जाएगी मैं इसको large कर देता हूँ थोड़ा सा large करने के बाद आपको अराम से समझ में आएगा यह large हो चुका है command prompt पर आपको दो चीजों को type करना है सबसे पहले आपको यह command type करनी है fast boot devices fast boot space devices और enter press करना है इसके बाद इस तरह से कुछ commands आजाएगी और उसके बाद एक और command को प्रेस करना है वो है fast boot space reboot जैसे ही आप enter करेंगे तो आपकी screen पर आप देख रहे होंगे आपका mobile जो है वो restart हो जाएगा और restart होने के बाद वो fast boot mode से निकल चुका है केबल 5 मिनिट के अंदर ये सब कुछ हुआ, download हुआ, command prompt और मैंने दो command को टाइप किया fast boot space devices और दूसरी command fast boot space reboot तो आपका mobile जहाँ पे तर्था fast boot mode पर ये वहाँ से निकल चुका है और इसके बाद आप इसको जैसे चाहें, restart कर सकते हैं, use कर सकते हैं और जो भी requirement थी अब आपकी वो fulfill हो चुके हैं इससे जुड़ेवे कोई भी सवाल अगर आपकी रह गए हों तो वीडियो पर कमेंट करके आप पूछ सकते हैं और इसी तरह के अच्छे अच्छे इंट्रस्टिंग देखने के लिए वाइटी भारत चनल को अभी subscribe कर लें ताकि आगे आने वाले notification आपको हमेशा मिलते रहें सब्सक्राइब करने के बाद और कुछ रूब प्रेस करें तभी आगे आने वाले सभी वीडियो के उन्टिफिकेशन आपको मिलेंगे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें शेयर करें और हमेशा वाइटी भारत चनल पर बने रहें मिलते हैं वाइटी भारत के इसे तरह के बहुत ही अगले इंटरस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए धन्यबाद दोस्तों